Garhwa Drishti का यह खास वीडियो जिसे देखकर आपको अनुभव होगा कि आपने कुछ जाना और सीखा। Betla National Park से जुड़ी संपूर्ण जानकारियां लेकर आया हूं, जिसे आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूं। बेतला प्रकृति की गोद में मनोरम छटा बिखेरता Betla National Park झारखंड के मुख्य पर्यटन स्थलों में से एक है। लातेहार और पलामू की सीमा पर फैला Betla National Park उस अमूल्य धरोहर का नाम है जिसकी सुंदरता, खूबसूरती, हरे भरे जंगल, नदियां, झरने, वन्य जीव जिनके मौजूदगी से सुषमा का एक आभास होता है। यहाँ मौजूद अनेक प्रकार के वन्य जीव जंतु, औषधि युक्त पेड़ पौधे जिनके वर्णन के लिए पर्यटकों के पास शब्द नहीं होते। इन खूबसूरती को बटोरने देश के कोने कोने से सैलानियों का भीड़ बेतला में दस्तक देता है। डाल्टनगंज से 25 किलोमीटर दूर, लातेहार से 70 किलोमीटर दूर और राज्य की राजधानी रांची से 170 किलोमीटर दूर स्थित है Betla National Park. निकटतम एयरपोर्ट रांची तक हवाई मार्ग से आ सकते हैं। इसके बाद बस या ट्रेन से डाल्टनगंज पहुंचकर आसानी से पार्क तक जाया जा सकता है। पार्क सुबह के 6 बजे से सुबह के 10 बजे तक और दोपहर 2 बजे से शाम के 5 बजे तक खोले जाते हैं। घूमने आए लोगों के लिए पार्क में रहने हेतु उत्तम व्यवस्था किया हुआ है। सरकारी और private lodge, tree house, hotel हैं। होटल के रूम 1000 से 3000 में मिल जाता है। यहाँ आने का बेहतर समय नवंबर से मार्च तक का होता है। चलिए चलते हैं यहाँ की विशेष जानकारी की ओर जो इसे उत्कृष्ट बनाता है। 1026 वर्ग किलोमीटर में फैले Palamu Tiger Reserve भारत के उन 9 टाइगर रिजर्व में से एक है जिसे 1974 में टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया था। भारत में ही नहीं, विश्व में पहली बार बाघों की गणना 1932 में यहाँ से की गई थी। पार्क में कोयल और औरंगा नदी की मौजूदगी बेतला को शीतल बनाए रखा है। दोनों नदी और भी अद्भुत लगती हैं जब इनकी धाराएं आपस में केचकी नामक स्थान पर मिलती हैं। केचकी में पर्यटकों को ठहरने के लिए बंगला भी बनाया हुआ है।
इन सबों के साथ आपको यहाँ हाथी, तेंदुआ, चीता, जंगली भालू, बंदर, मोर, चीतल आदि जानवर मिल सकते हैं। विभिन्न प्रकार के पक्षियों की चहचहाट पूरे क्षेत्र में गूंजते रहती है। इस पार्क में 16वीं शताब्दी के समय का एक किला भी बना हुआ है, जो चेरो साम्राज्य की समृद्धि की गाथा बयां करता है। इसके बारे में विस्तृत से दूसरी वीडियो में बताऊंगा। यह किला पलामू किला के नाम से भी प्रचलित है। बेतला की खूबसूरती ने बड़ी हस्तियों का भी ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। फिल्म हस्ती के बड़े सितारे दिलीप कुमार, उनकी पत्नी सायरा बानो, हास्य अभिनेता जॉनी वाकर बेतला का आनंद उठा चुके हैं। 1980 में आपातकाल के समय अटल बिहारी वाजपेयी Betla National Park में हाथियों की सवारी की थी।
কিছু ঘটনা এখনো আমার মনে।
1969 में सत्यजीत राय की क्लासिक फिल्म अरण्यर दिन रात्रि की शूटिंग हुई थी।
তাহলে হারলেন কেন?
সেটা আপনি বুঝতে পারছেন না? আমি জিতলে কি আপনার খুব ভালো লাগতো?
সেই তো হয়েছে মুশকিল।
यह एक खुशी की बात है, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए यहाँ बेतला महोत्सव का आयोजन किया जाता है। 2020 में 6 से 8 नवंबर में की गई थी। इतनी बड़ी मिली विरासत यहाँ के लोगों के लिए वरदान से कम नहीं है। आप देख सकते हैं देश के अन्य राज्य सिक्किम, मेघालय, जिनका आर्थिक विकास पर्यटकों से ही जुड़ा हुआ है, सऊदी अरब जो अरबों रुपए खर्च कर टूरिज्म को बढ़ावा दे रहा है ताकि आने वाले समय में पर्यटक उन जगहों का मुरीद बन जाए। ठीक वैसे ही Betla National Park को रोजगार के लिए नए अवसर बनाने की आवश्यकता है। इसके लिए पार्क को संवारने और निखारने की ज़रूरत है, जो सरकार और लोगों के द्वारा ही संभव है। यदि सरकार को रोजगार के नए अवसर बनाने हैं तो इस क्षेत्र की पहचान को विस्तार करना होगा। जगह जगह बैनर पोस्टर लगवाना होगा, जैसे नेता मंत्री अपने चुनावी और रैलियों में लगवाते हैं। बच्चों के लिए चिल्ड्रन पार्क बनवाने की आवश्यकता है। आज के विज्ञान तकनीकी के साथ पार्क को नई सुंदरता देना होगा। मुझे आभास है आप इस जानकारी से परिपक्व हो चुके हैं। हमारी संपूर्ण टीम अपनी कड़ी मेहनत से जानकारी संयुक्त कर आपके समक्ष प्रस्तुत करता है, ताकि यहाँ आने से पहले आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी का सामना करना न पड़े और थोड़ी जानकारी मिल जाए। बाकी आप यहाँ आकर इस सौंदर्य का आनंद उठा सकते हैं।
उपयुक्त कुछ जानकारी यहाँ 20 वर्षों से बेतला टूर एंड गाइड में काम कर रहे मोहम्मद असलम ने हमारे साथ साझा की, उन्हें धन्यवाद। आप भी यहाँ से जुड़ी जानकारी इनसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे लिए काफ़ी अफसोस और चिंता का विषय है, देश का राष्ट्रीय पशु जिसकी संख्या 100 साल पहले लाखों में थी और वह आज मात्र कुछ हजार पर आकर सिमट गई। जानकारी के अनुसार 1974 में 50 से अधिक बाघ यहाँ मिले थे, जबकि 2009 में बाघों की संख्या 8 हो गई। वहीं 2017 में बाघों की संख्या 6 हो गई। इसके बाद 2018 तक बाघ दिखे ही नहीं। फरवरी 2020 में एक बाघिन मृत अवस्था में मिली थी, जिसके बाद कई और बाघ होने के कयास लगाए जा रहे हैं। इसके बारे में मालूम पड़ा कि 8 से 10 की संख्या में बायसन ने बाघ पर हमला कर उसे अधमरा कर दिया था। सुरक्षा के नाम पे करोड़ों रुपए खर्च, लेकिन वन्य जीवों की संख्या नहीं बढ़ रही है। हरे भरे लहलहाते झारखंड में करीब 5 बाघ बचे हुए हैं। यह एक चिंता का विषय है। ऐसा लगता है आने वाले समय में झारखंड से बाघ का अस्तित्व कहीं मिट न जाए। सूर्या सोनल सिंह, उन्होंने पलामू के युवाओं के रोजगार के लिए, पलामू की रक्षा के लिए बेतला को नई पहचान दिलाने की मांग को ऊंचाइयों पर रखा है। वे प्रकृति और वन्य जीव प्रेमी भी हैं।
ध्यान दीजिए बेतला पे। Media, celebrities, this needs attention. Corona में ऑक्सीजन का महत्व आप समझ गए, बेरोजगारी का मतलब समझ गए, लेकिन घर में जो चीज है उसका महत्व नहीं समझ पा रहे हैं। मैं मुख्यमंत्री जी से भी गुजारिश करता हूं, प्रधानमंत्री जी से भी करता हूं, कांग्रेस से भी करता हूं, सभी पार्टियों से करता हूं कि हर चीज राजनीति नहीं होती है। कभी मिल करके एक मूवमेंट चलाइए, प्रकृति बचाइए अपने बच्चों के लिए। कल अगर जमीन नहीं रहेगा, जल नहीं रहेगा, जंगल नहीं रहेगा, पानी दूषित हो जाएगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन इस तरीके से कर लीजिएगा कि जीना दूभर हो जाएगा, तो नई नई बीमारी आएंगी। आज कोरोना आया है, पता नहीं कल कुछ और आए। और आप लोग अपने जिस पेड़ पे बोलते डाल पे बैठे हैं वही काट रहे हैं आप। नेचर से खिलवाड़ मत करिए। और मैं सुप्रिया सुले जी से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि टडोबा से हो सके तो कुछ टाइगर्स बेतला को दिया जाए, अगर सरकार इस पे योजना बनाती है, और मुझे यकीन है कि वो साथ देंगी। और भारत सरकार, रेलवे डिपार्टमेंट, काइंडली।
इस तरह के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल Garhwa Drishti को सब्सक्राइब जरूर करें। यदि हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।